Hey everyone, आप देख रहे हैं VTAC और आज किस वीडियो में मैं बात करूँगा HDMI Cable के बारे में कि क्या होती है HDMI Cable, ये किसलिए यूज होती है बात करेंगे इस वीडियो में HDMI Cable काफी common है, इसे हम हर जगे यूज करते हैं चाहे आपका TV हो, चाहे आपका computer हो, projector हो या फिर gaming console हो, हम इसे हर जगे यूज करते हैं तो ये एक interface है जिसका हम यूज करते है ओडियो और वीडियो के signal भेजने के लिए जिस device से हमने इस HDMI Cable को connect किया है मानिजी आपने connect किया है अपने monitor से या फिर अपने TV से, projector से, किसी से भी HDMI Cable से उसे connect किया है यानि आप उसमे HDMI Cable से audio और वीडियो दोनों के signal भेज रही है अगर बात करें पुराने दिनों की जब आप वीडियो देखते थे अपने TV पर कुछ भी देखते थे तो आपके पास काफी components होते थे अलग-अलग audio के लिए काफी component लगाने पड़ते थे वीडियो के लिए भी काफी ज़्यादा component लगाने पड़ते थे यानि अगर आपको उस पर वीडियो देखनी है तो आपके पास अलग-अलग connector थे अलग-अलग pins थी उन components उन connector को लगाईए तब आपके TV में वीडियो आएगी या फिर monitor में वीडियो आएगी और अगर आपक के लिए भी जब जाके आप कहीं वीडियो के साथ audio देख पाते थे फिर उसके बाद जब HDTV सबसे पहली बार इंटर्ड्यूज हुआ यानि HDTV सबसे पहले आया तो उसमें ये सब चीजे नहीं लगाने पड़ती थी यानि वीडियो के लिए अलग 3 केबल audio के लिए अलग 3 के पाते थे audio और वीडियो के लिए इसमें वो नहीं था एक अलग केबल बनाए गई दोनों को मिला कि जिसमें audio के सिगनल और वीडियो के सिगनल दोनों ट्रांसफर हो सके HDMI केबल की प्रोडक्शन 2003 के करीब करीब शुरू हो गई थी कंपनी ने इसे मैनुफेक्चर करना शुरू कर गया था उसके बाद से काफी जाद अपग्रेड होता रहा है और उसके काफी जादा वर्जन भी आ गए है जैसे 1.3, 1.4, 2.0 और latest 2.1 भी आ चुका है जिनने हम हर जगे यूज़ करते हैं और HDMI आजकल काफी जादा कोमन है तो बात करते हैं कुछ HDMI केबल के कोमन वर्जन के बारे में तो जो एक कोमन वर्जन है काफी पुराना है पर वो लोंच हुआ था लगबग 2006 के करीब वो था 1.3 जिसमें कलर डैप्थ को एंहेंस किया था और उसमें Dol को यूज़ करते हैं तो आपको एक अच्छी clear image मिलेगी वो भी surrounded sound के साथ क्योंकि इसमें Dolby HD true था इसके बाद आये version 1.4 और जो ये maximum resolution सपोर्ट कर सकता था वो था 4K पर जो 1.4 था वो सिर्फ 4K को 30fps पर ही दिखा सकता था पर ये full HD वीडियो को 120fps तक दिखा सकता था इसमें और भी जादा additional features थे जैसे ये 3D को support करता था यानि आप HDMI version 1.4 की cable को use करके 3D movies को enjoy कर सकते हैं और इसके साथ साथ अगर आप किसी दो device को use करते है HDMI cable से connect करने के लिए तो आप उसमें internet भी share कर सकते हैं तो इसके साथ ये resolution को बढ़ा दिया गया था और इसके ये दो advantages भी थी इ काफी जादा common है और काफी लोग आज इसे use करते हैं इसे version 2.0 के अलावा HDMI UHD भी कहा जाता है काफी manufacturer इसे simply 2.0 कहते हैं और कुछ कहते है HDMI UHD और ये cable 4K वीडियो को support करती थी पर ये 60fps यानि 60Hz पर उसे support करती थी 4K वीडियो को और full HD वीडियो उसको 120fps यानि 120Hz पर support करती थी और इसे के साथ ये Dolby Home Atmos को भी support करता था और 21 by 9 की aspect ratio भी support करता था इसके बाद आया HDMI 2.1 जो 4K वीडियो को 120fps पर support करता था 1080p को भी 120fps पर support करता है और इसके अलावा इसमें काफी जादा advantage है इसके audio के advanced format आचुके है ये काफी अच्छी audio दे सकता है surround system के साथ साथ तो HDMI 2.1 अभी इतना जादा famous नहीं हुआ है कि ये अभी ही launch हुआ है काफी सारे लोग 2.0 को भी use कर रही है तो ये थे HDMI के कुछ version और उसके basic तीन type होते है HDMI के simple HDMI जो हम अपने TVs या फिर projector monitor पर लगाते है एक होता है mini HDMI जिसे हम cameras में use करते है recording gear के लिए और उसके बाद आती है micro HDMI जिसे phone में use किया जाता है या फिर जिसका phone factor small होता है phone जैसे चीजों के लिए small चीजों में use करना होता है तो हम वहां micro HDMI यूज करते हैं तो आप अपना HDMI का port देखिए जब आप HDMI cable खरीद रहे हो mini है standard है micro है आपको कौन सा version चाहिए उसके बाद आप HDMI cable खरीज सकते हैं तो य क्योंकि मैं इस परसे वीडियोज लेकर आता है तो मिलते हमारी अगली वीडियो में